हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारी चैनल हेल्थ इस वेल्थ पर दोस्तों आपने अकसर देखा होगा कि शादी होने के बाद कुछ समय तक लड़का और लड़की एक साथ अच्छे तरीके से अपने जीवन को व्यतीत करते हैं एक दूसरे को समझना शुरू करते हैं और इसी चक्तर में उनके साल ये डेट साल शादी के बाद अच्छे तरीके से बीच जाते हैं लेकिन कई बार जब ये समय बीच जाता है तो पती अकसर पत्नियों के साथ बेवफाई करना शुरू कर देते हैं जिनका कारन हमेशा पत्नियों जरूर पूछती है कि आखिर कार उनके पत्नियों ने उनके साथ ऐसा क्यों किया है चलिए आख जानते हैं इही कारनों के बारे में एक दिनकी वज़े से पत्नियों के साथ बेवफाई करते हैं दोस्तों शादी एक ऐसा बंधन होता है जिसके अंदर पत्नी दोनों को ही एक साथ एक दूसरे के हिसाब से चरना पड़ता है थोड़ा बहुत adjustment, बहुत ज्यादा understanding और उससे भी ज्यादा प्यार ये तीनों चीज़े मिलती हैं और सही तरीके से चलती हैं तभी एक शादी लंबे समय तक टिक पाती है लेकिन जब ये तीनों चीज़े आपस में अस्त वेस्त हो जाती हैं तो शादी का टिक ना नामुकिन सा हो जाता है और इसी वज़े से कई बार पती अपनी पत्नियों के साथ बेवफाई करते हैं दोस्तों कई बार हम अपने रिष्टे में अपने पार्टनर से कुछ ज्यादा ही चाह रखने लगते हैं कुछ ज्यादा की चाहत हमें काफी ज्यादा असंतुष्ट कर देती है जब हमारी इच्छाएं, हमारा पार्टनर, हमारी चाहत के अनुसार पूरी नहीं कर पाता है तो हमारी सारी इच्छाएं असंतुष्टी में बदलती चली जाती हैं जिसकी वज़े से हम काफी ज्यादा बोर हो जाते हैं समय से पहले ही हम अपने रिष्टे को तोड़ने के बारे में सोच लेते हैं इनी तीन कारणों की वज़े से पती अपनी पत्नियों के साथ बेवफाई करते हैं इसलिए दोस्तों अगर आप किसी के साथ रिष्टा बना रहे हैं तो बहुत ज्यादा की चाहा करना आपकी सबसे पहली और बड़ी बेवफूफी है इसलिए बहुत ज्यादा की चाहा कभी मत करिए और अपने पार्टनर को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करिए आप खुद को भी समझाए और उन्हें भी समझे ताकि आप आपस में अपरी अंडेस्टेंडिंग को बिठा सके मेरी ब्यूटी और हैंसे रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ